सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के आह्वान पर आजमगढ़ जिले के सभी तहसील मुख्यालयों पर सपाइयों ने प्रदर्शन कर प्रदेश सरकार को जमकर कोसा। सपा नेताओं ने आरोप लगाया कि भाजपा सरकार में किसान, व्यापारी, गरीब, मजदूर सभी लोग परेशान हैं। बताते चले कि पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के निर्देश पर सपा कार्यकर्ताओं ने जिले की 8 तहसीलों पर प्रदेश सरकार के खिलाफ जमकर प्रदर्शन किया। नगर के मेहता पार्क में पूर्व मंत्री दुर्गा प्रसाद यादव की अध्यक्षता में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सपा नेताओं ने आरोप लगाया कि प्रदेश की कानून व्यवस्था बेटरी हो गई। आज किसानों को उनके फसलों का उचित मूल्य नहीं मिल रहा है, जिससे परेशान होकर वे आलू को सड़कों पर फेंक रहे हैं। इस सरकार में किसान पूरी तरह से परेशान है। इसके साथ ही नौजवानों, मजदूर, व्यापारी हर वर्ग परेशान है, लेकिन प्रदेश सरकार इनके उत्थान के लिए कोई कार्य नहीं कर रही है। पूर्व कैबिनेट मंत्री व सदर विधायक दुर्गा प्रसाद यादव ने कहा कि प्रदेश सरकार अपनी कोई नई योजना नहीं ला रही है, बल्कि सपा सरकार के किए गए कार्यों का शिलान्यास कर रही है।
देखिए, आज हमारे समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी के आह्वान पर पूरे प्रदेश में हर जिले के हर तहसीलों पर धरना प्रदर्शन का ये आयोजन ऐतिहासिक हो रहा है। इसलिए ये जो सरकार भाजपा की सरकार है, ये हर मुद्दे पर फेल हो चुकी है। किसान का जो पैदा करता है उनको जो कीमत मिलनी चाहिए वो कीमत उनको नहीं मिल पा रही है। आलू जो है, आलू सड़कों पर फेंका जा रहा है, किसान बेहाल है। आपके चीनी मिल में गन्ना का बकाया करीब कई हजार करोड़ है, जो कि सरकार उस किसानों का जो गन्ना बकाया नहीं दे पा रही है। आपका कानून व्यवस्था देखिए किस तरह से बिगड़ा हुआ है, एकदम खराब हो गया। इस पर इन पर कोई रोक टोक नहीं लग पा रही है। तो ये अनेक मुद्दे हैं। आप आज हम ज्ञापन भी देंगे। और ये तो धरना प्रदर्शन है, मगर आने वाले दिनों में अगर हमारे राष्ट्रीय नेताजी का, अगर अध्यक्ष जी का अगर कोई निर्देश हुआ तो हम लोग आने देने वाले पर हम लोग को जेल भरने भी काम करेंगे और लखनऊ के भी लोग कुछ करके वहाँ के लाखों की संख्या में आजमगढ़ से लोग जा करके और वहाँ पर मजबूत उनका घेराव भी करने का काम करेंगे। आप बताइए, हमारे यहाँ बस स्टेशन बना है, मुबारकपुर में हमने बनवाया, आजमगढ़ का इतना बढ़िया बस स्टेशन हमने बनवा दिया, अब बन गया तो अब उद्घाटन ये करें। पुल हमने बनवा दिया तो कुछ उद्घाटन हुआ, कुछ नहीं हो पाया। हम लोग काम में विश्वास करते हैं, उद्घाटन में क्या है? उद्घाटन में तो हमारा सही काम आजमगढ़ में हुआ है, किसी छिपा नहीं है। आजमगढ़ में हो, पूरे जिले में विकास हुआ है, चाहे आपके कृषि विश्वविद्यालय, चाहे कलेक्ट्री कचहरी जो आपके सामने बनी है, इतना बढ़िया कलेक्ट्री पूरे हिंदुस्तान में नहीं मिलेगी। मेट्रो चल गई तो अब उसका भी उद्घाटन कर रहे हैं। अरे कोई जनता आपको जाना दे दिया है तो कोई नई बात करिए, नई को उद्घाटन करने का काम करिए। जो हमारे माननीय अखिलेश यादव जी की सरकार ने किया है, जो माननीय अखिलेश यादव जी ने किया है, उसको उद्घाटन करने के कोई अर्थ नहीं बनता है। जनता इस बात को समझ चुकी है। आने वाले दिनों में हम इस सरकार के खिलाफ समाजवादियों जुट करके इनके खिलाफ हम लड़ने का काम करेंगे, संघर्ष करने का काम करेंगे।